Best Camera Smartphone Under 16K तो भाई अगर आपका बदेट साथ हजार है साथ हजार के पदेट में आप एक कैम्रा Smartphone लेना जाते हो तो भाई ये वीडियो सिर्फ आपके लिए वीडियो को पूरा देखना है मैं स्टार्ट करते हैं वीडियो रखाए one plus eight pro को तो यार अगर इस smartphone की बात को आपको camera तो तगड़ा मिली जाता है plus आपको एक stylish premium color में देखने को मिल जाता है तो भाई अगर आपको एक stylish design चाहिए उसके साथ आपको तगड़ा camera चाहिए आपके लिए perfect deal हो सकता है आपको back camera में 4K option मिल जाता है plus मैं आपको बत किया हुआ है आपको description box में देखने को मिल जाए अगर आपने अभी तक नहीं चाहूड किया था one plus eight pro को मैं आपको recommend करना चाहता हूँ आप चाहूड कर लेना आपको पसंद आने वाले तो यार अभी बात करते है इसके main specification की मैं आपको deeply बता देता हूँ तो यह display की बातों को 6.78 inch full HD plus display मिल जाती है जो की 120 refresh rate के साथ आते हैं जो की fluid डिस्प्ले है प्रसेसर की बात कर आपको snapdragon 865 मिल जाता है जो की 7 nanometer technology के साथ बहुत अगड़ा है अगर आपने gaming बगारा भी करनी है आप कर सकते हो storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है प्लस 128GB storage battery की बात करो आपको 4510ms की battery मि जाता है जिस पर 4K video recording कर सकते हो 48MP plus 8MP plus 48MP plus 5MP selfie की बात करों आपको 16MP selfie मिल जाती है प्राइज की बातों को 50,000 के बजर में OnePlus 8 Pro देखने को मिल जाता है प्लस मैं आपको बताना जाता हूं कि ये glass pack के साथ देखने को मिलता है प्लस आपको एक premium stylish design मिल जाता है तो भाई अगर आ जाते हैं ये आप पर हैं कि आप उसको यूज कैसे करते हो अभी आगे बात करते हैं number 4 number 4 की बात कुरी है number 4 पर मैंने रखा है Samsung Galaxy S20 FE इसको रखने का number 4 पर एक reason है सबसे पहले तो इसका प्राइज ठीक है आपको ये 40,000 से लेकर आपको 45,000 के बजर तक देखने को मिल जाता ह इसका प्राइज बहुत सही है उसके बाद आपको एक 40 डिजान मिल जाता है आपको इसके color वगरा look वगरा बहुत पसंद आने वाली है प्लस इसका भी camera बहुत तगड़ा आपको back camera में 8K option मिल जाता है front camera में आपको 4K option मिल जाता है तो भई अगर आपने cinematic shoot करना है vlogging करना है आपके लिए तो best deal हो जाता है प्लस अगर आपको एक 40 डिजान चाहिए आपके लिए भी बहुत तगड़ा smartphone है प्रसाइसर भी आपको बहुत तगड़ा मिल जाता है उसके बाद samsung के smart phones की जो display होती है वो तो तगड़ी मिली जाती है सभी को पता है उसके साथ साथ भी samsung का privacy system भी बहुत अतगड़ा है अगर आपने photos होगी वीडियो होगी document होगी अपनी privacy में रखना जाते हो तब भी आपके लिए perfect deal हो जाता है अगर आपका budget कम है मैं आपको recommend करना जाता हूँ किसी और smartphone के और जाने की ज़रूत नहीं है samsung galaxy s20 f ये आपके लिए good deal हो जाता है इसक रिपीड कर दिया था कि इसका display बहुत है तगड़ा होने वाला है processor की बात करूं आपको snapdragon 865 मिल जाता है प्लस आपको 5G smartphone मिल जाता है उसके बाद ये processor जो आपको 8GB RAM मिल जाते है प्लस 120GB story प्लस आप expandable भी कर सकते हो 1TB तक्तिक है बैंटरी की बात करूं आपको 4500 दामें जाता 12MP plus 8MP plus 12MP selfie की बात करूं आपको 32MP selfie मिल जाते है जिस पे आप 4K वीडियर कर सकते हो बैं कैमरे में आप 8K वीडियर कर सकते हो जो कि इस smartphone का plus part आ जाता है तो बही main specification में आपको samsung galaxy s20 fvk भी बता दिये ये smartphone भी आपको सच में पूरा loaded मिल जाता है कम price में आपको तगड आपको बहुत पसंद आने वाला है अब यह आगे बात करते हैं नंबर थी की नंबर थी की बात करूं यहां नंबर थी पर यह मैंने फिर से रखा है samsung की और से smartphone बात कर रहा हूं मैं samsung galaxy s20 plus की अगर इस smartphone की बात करूं आपको color design look वगरा बहुत पसंद आने वाली है उसके ब design मिल जाता है यह premium design में देखने को कह सकते हैं ठीक अगर आपने smartphone के और जाना है आप इस smartphone के और भी जा सकते हैं आपको पचास हजार के budget में samsung galaxy s20 plus normally easily मिल जागा अगर आपने अपी तक नहीं जाओर गया था इसको चाओर कर लेना आपको बहुत पसंद आने वाला है अभी बात करते है इसके main specification की तो यह display की बातों को 6.7 inch dynamic AMOLED display मिल जाते है प्रसेसर की बातों को exonox 990 देखने को मिल जाता है जो की 7 nanometer technology के साथ बेस जाए storage की बात करूं आपको 8 GB RAM मिल जाते है प्लस 128 GB storage battery की बात करूं आपको 4500 mAh की battery मिल जाते है प्लस camera की बातों को quad camera shadow मिल जात प्राइस की बातों को आपको 48,999 के बढ़र में मिल जाता है तो बही main specification में आपको samsung galaxy s20 plus के भी बता दिया मैं आपको कहना जाता हूं मैं आपको recommend करना जाता हूं तो बही अगर आपने अभी तक इस smartphone को नहीं चावड़ गया था आप चावड़ कर लेना मैंने link provide किया हुआ अब यह आगे बात करते हैं number 2 की number 2 की बात कर रही है number 2 पर मैंने रखा है M11 को तो सबसे पहले तो यार यह smartphone निया launch हुआ ठीक है इसका design इसका 40 design मिल जाता हूं उसके बाद आपको मतले इसका camera बगारा भी बहुत तगणा मिल जाता है अगर मैं बात करूं अगर आपने vlogging करन लेकर जा सकता है ठीक है M1 brand का जो camera होता है सभी को पता है कि आपको तगरा दगारा मेली जाता है ठीक है आपके लिए best भी हो सकती है आपको 108 megapixel के साथ camera मिल जाता है back side में front camera में आपको 4K option भी नहीं मिलता है जो कि सच में थोड़ा सा minus point आ जाता है इसका color जो गारा बहुत बात करूं आपको snapdragon 888 देखने को मिल जाता है जो कि 5 9 meter technology के साथ बेज़डा प्रोसाइसर बहुत जादा तक रहा है अगर आपने हाई ग्राफिक पर गीमिंग भी करनी है तो आप easily normally कर सकते हो storage की बात करें आपको 8GB RAM मिल जाते है प्लस दो विड़ में देखने को मिलेगा 8 1GB 12GB एंड तीन बेड़ में आपको देखने को मिलते है storage की ठीक है जो भी बजर में सैट बैड़ता है आप उसके हो जा सकते हो battery की बात करूं आपको 4600ms की battery मिल जाते है wireless charging स्पोर्ट करता है reverse charging में मिल जाके प्लस आपको 55W का fast charger मिल जाता है camera की बात करूं आपको triple camera मिल जात इसका भी link मैंने प्रवाइड किया वह आपको description box में देखने को मिल जागा उसको भी चागड़ कर लेना अभी आगे बात करते है number one की number one की बात करूं या number one पर मैंने डखा iPhone 11 को तो सभी बंदों को पता है जो iPhone का design होता या camera होता वो कितना तगड़ा आपको मिल जाता ठीक ह अगर आपने शूर करना portrait लेने उसके बाद अगर आपने बनाने या टिक टॉक बनाने आपको stylish design चाहिए premium color चाहिए ठीक है तो आपके लिए perfect deal हो सकता iPhone 11 भी आपको तगड़ा processor भी मिल जाता ठीक है अगर आपने कोई भी multi-dasking करने गेमिंग करने आपके लिए best deal हो सकता है आप जा सकते हो iPhone 11 की आठीक अभी बात करते है इसके main specification की तो यह डिस्प्ले की बातों को 6.1 लिकुर्ट रूटीन डिस्प्ले मिल जाते है प्रोसेसर की बातों को 830 बॉन एक चिपसर मिल जाता है storage की बातों को 4GB RAM मिल जाते है प्लस 64GB storage इसके तीन वरिण आता है 64GB 128GB 256GB ज इसके बात करो आपको 310-0ms की बैंटरी मिल जाते है wireless charging स्पोर्ट करता है camera की बातों को dual camera मिल जाता है 12 अबक्सर प्लस 12 अबक्सर सेल्फी की बात करो आपको 12 अबक्सर की सेल्फी मिल जाते है प्राइस की बात करो इसका जो 64GB विरेट है वो आपको 50,000 के बज़र में मिल ज लायक करणा,क्मेंट करणा,σेयर करणा,दोस्तों के,वी दोस्तों को बेतना उनको भी कहा दो ना कि चांट को कदे शब्सक्राब विडियो को कर दे, लाइक एन इंस्ताग्राम प्रें को फॉलो, लिंक को वरा आजरा आपको डिस्क्रेप्शन बॉक्श में देखने को मेरी रगस को चाउड़ करने अभी मेरे कैं नाक्स्ट विडियो में नई वीडियो क झाल खर्व है रिंग को..